हे गाइस, welcome और welcome back to my channel. मैं हूं Shruti Mishra और आपका स्वागत करती हूं अपने चैनल पे। सो गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूं एक न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट का रिव्यू। गाइस, ये प्रोडक्ट अभी रिसेंट में लॉन्च हुआ है mamaearth ब्रांड से और mamaearth का soothing waterproof eyeliner with almond and castor oil के साथ। गाइस, ये eyeliner आता है। ये eyeliner की खास बात ये है कि एक एज अ makeup प्रोडक्ट भी वर्क करता है और साथ में ये कहता है कि ये ये आई लैशेस को आपकी आंखों की पलकों की ग्रोथ को बढ़ाने में मदद करेगा। तो ये चीज़ मुझे बहुत ही यूनिक लगी एक eyeliner में, क्योंकि अभी तक किसी भी eyeliner में मैंने इस तरीके का क्लेम नहीं देखा। सो गाइस, आज हम बात करेंगे इस प्रोडक्ट के बारे में डिटेल में और मैं शेयर करूंगी अपना non sponsored review and demo. So please video के एंड तक बने रहें और वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस करके चैनल को subscribe. So guys, first of all हम डिस्कस कर लेते हैं इसकी पैकेजिंग के बारे में। तो ये आता है वाइट कलर के कार्डबोर्ड बॉक्स में। बॉक्स में देखने को मिलती है प्रोडक्ट की कंप्लीट डिटेल और आपको अंदर मिल जाता है इस तरीके का वाइट कलर का eyeliner बॉटल है। ये वाइट कलर की बॉटल में आता है, एक प्लास्टिक बॉटल है और इसका जो एप्लीकेटर है, इसका जो ब्रश है वो बहुत फाइन बहुत फाइन है। मतलब कि जो भी बिगनर्स है उनके लिए ये परफेक्टली वर्क करेगा। इसकी जो एप्लीकेशन है वो बहुत ही ज़्यादा, मतलब कि जितना आ, बहुत ही थिन वाला जो eyeliner लगाना पसंद करते हैं उनके लिए तो ये बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। बात करिएगा गाइज इसके शेड के बारे में, तो ये आता है zero one matte black shade में, जिसको मैंने आपको हाथ में लगा के दिखाया है। आप देख सकते हैं कि ये कितना ज़्यादा अच्छा ब्लैक मैट फिनिश देता है और जब ये ड्राई हो जाता है तो ये इस तरीके का नज़र आता है। आप देख सकते हैं कि बिल्कुल मैट हो जाता है। बाकी गाइस, इसकी एप्लीकेशन की बात करें तो मैं इसको अपने आईज़ में लगा के दिखा रही हूँ। तो इसको लगाना बहुत ही ईजी है, नॉर्मल eyeliner के तरीके आप लगा सकते हैं जैसा भी आप पसंद करते हैं। और ये बहुत ही अच्छे से, मतलब बहुत हैवी डार्क पिगमेंटेशन दे रहा है। एक स्लाइड में ही बहुत ही डार्क पिगमेंटेशन है इसकी, तो ये बहुत ही अच्छा हैवी पिगमेंटेड eyeliner है। एंड अब बात करिएगा इसके Waterproof Test के बारे में, तो गाइस इस पर अगर मैं वाटर डालती हूँ तो ये स्मज नहीं होता, लेकिन जब अगर मैं फिंगर की मदद से इसको स्मज करने लगूँ तब ये रिमूव हो जाता है। तो मुझे ये चीज़ भी अच्छी लगी कि वाटर पड़ने पे एकदम से रिमूव नहीं होता, थोड़ा स्मज करो तो रिमूव हो जाता है। तो इससे ये रहता है कि कोई makeup रिमूवर की ज़रूरत नहीं पड़ती ऐस इन तरीके के आईलाइनर्स को रिमूव करने में, क्योंकि आइज़ एरिया बहुत जेंटल होता है और उसमें अगर आप makeup रिमूवर लगाते हो तो आइज़ के अंदर जाता है और फिर वो लॉन्ग टर्म में कहीं ना कहीं नुकसान करता है। तो मुझे ये चीज़ अच्छी लगती है कि थोड़ा सा रब करने के बाद eyeliner को छूट जाना चाहिए ताकि makeup रिमूवर की ज़रूरत ना पड़े। बाकी आप अपनी अपनी प्रेफरेंस है किस तरीके से आप makeup रिमूव करना पसंद करते हैं। सो गाइस, अगर मैं बात करूँ इसके प्राइस के बारे में तो ये eyeliner three point five M L product quantity के साथ इसका प्राइस है थ्री नाइन्टी नाइन.
रुपीज़ और शेल्फ लाइफ है इसकी 24 मंथ्स की। बात करें क्लेम के बारे में तो गाइज़ ये आता है आलमंड एंड कैस्टर ऑयल के साथ। गाइज़ कैस्टर ऑयल जो होता है वो हेयर ग्रोथ में बहुत मदद करता है, चाहे वो आईब्रोज़ के हेयर हो या तो उसके सर के बालों की बात हो या फिर आईब्रोज़ की बात हो या फिर पलकों की, कहीं भी आप कैस्टर ऑयल यूज़ करते हैं तो वो ग्रोथ बढ़ाता है। और ये कहता भी है कि ये आई लैशेज मतलब कि आंखों की पलकों की ग्रोथ बढ़ाने में मदद करता है। और क्या इसमें आलमंड ऑयल डाला गया है कि विटामिन ई से रिच होता है और इस आइज़ को सूथ और मॉइस्चराइज करने में मदद करता है। ड्राई होने में टेन सेकेंड का टाइम लगता है, तो ये सच बात है कि ये बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है। सो गाइस मैं बात करूँगा इसकी लॉन्जिविटी की, तो गाइस ये बहुत अच्छे से स्टे करता है आइज़ में। मैं कहूँगी कि फोर टू फाइव आवर्स तक का ये आराम से स्टे कर जाता है। टेन आवर्स बहुत लॉन्ग होता है, मैंने इतना टेस्ट भी नहीं किया और इतनी देर आईलाइनर्स को लगा भी नहीं रहना चाहिए आँखों में। तो आप मैं मेरे अकॉर्डिंग ये फाइव टू सिक्स आवर तक का आइज़ में टिक जाता है। और जैसे मेरी आइज़ में वाटर आने लगता है, कोई भी आई प्रोडक्ट यूज़ करो, मतलब कि कोई भी makeup प्रोडक्ट यूज़ करो, तो मेरी आइज़ इरिटेटेड होने लगती है, मेरे सर में दर्द होने लगता है। इसको यूज़ करने के बाद मुझे एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, तो मुझे ये चीज़ इसके बारे में अच्छी बात लगी। बाकी गाइज़ इसको अगर आप बहुत हैवीली स्मच करोगे, मतलब रब कर दोगे आइज़ को, तो ये आइज़ से निकल जाएगा। और ये निकलता है तो ये पार्टिकल्स में निकलता है, मतलब कि उस तरीके से नहीं निकलता जैसे काजल एक स्मज हो जाते हैं, फैल जाते हैं, ये उस तरीके से रिमूव नहीं होता। इसको रिमूव करने के लिए आपको कोई बहुत हैवी makeup रिमूवर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जिस बगल में लगा है बेल बटन उसे भी ज़रूर प्रेस करें। सो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में किसी नए प्रोडक्ट के साथ। तब तक रखें आप अपना ख्याल। Take care.